तो दियर स्टुडेंट अब हम फिर से एक पावर डिसीपेशन के वेस्ट एक प्राब्लम देखेंगे प्राब्लम मैंने लिख रही है आप है अब सिलिक्वान ट्रांजिस्टर डिसीपेट्स तू वाट दूरिंग वर्किंग इफ माक्सिमूम जंक्शन तेंपरेचर इस 150 डिग्री सेंटीग्रेट तो आपको दिया है सबसे पहले हम क्या करें जो गिवन है वो क्वांटिटी लिख लें पावर मैक्सिमूम डिसीपेटीड पावर दिया है आपको पीडी डेट इस एकोल टू वाट और इसे हम लेख सकते हैं 2000 मिली वाट इसके अलामा आपको मैक्सि दिग्री सेंटीग्रेट तो टी जे मैक्सिमूम यह एकोल टू 150 डिग्री सेंटीग्रेट अब आपको फाइंड आउट करना है मैक्सिमूम एंबियंट तेंपरेटर एट विच इट कैन ऑपरेटेट एजियूम वेल्यू अफ थीटा देट मिस थर्मल अजिस्टेंस की वेल तो आपको थीटा की वेल्यू है जीरो पॉइंट जीरो टू डिग्री सेंटीग्रेट पर मिलीवेट नाओ आपके पास रेलेशन क्या है पी डी टोटल नेट इस एक्वल टू टी जे मैक्सिमूम माइनस टी ए दिवाइड वाय थीटा नाओ वी कें सब्सिट्यू इस वेल् मिलीवाट एस मैक्सिमूम जीववन 1.020 डिग्री सेंटीग्रेट पर मिलीवाट यह थीट जी वेल्यूम की वेल्यूम शॉब्सिट्यू कर देते हैं दिवाय थे बीटा की वेल्यू जीरो पॉइंट जीरो टू मिलिवाट अब टीए के लिए इसको सॉल्व करते हैं तब आपको टी एम्बेंट मैक्सिमम के टर्म में यह कल्कुलेट करके आएगा तो यह क्या आएगा इसको क्या मुल्टिप्लाय किया मुल्टिप्लाय करने के बाद यह सॉ पॉइंट जीरो टू और जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपके बास वेल्यू आईगी टी जे टी एट इस एक्वल टू बन अंडे टैन डिग्री सेंटीग्रेट तो यह फस्ट पार्ट हो गया इस क्वेस्टिन का सेकंड पार्ट के लिए हम सॉल्व करते सेकंड पार्ट म ले रहा है तो सेकंड केस में बी के लिए आपको पी टोटल यह पीडी टोटल इकवल टो 200 2000 वाट थीटा एकवल टो 0.02 डिग्री सेंटीग्रेट पर मिलीवाट जे मैक्सिमम इकवल टो 90 डिग्री सेंटीग्रेट तो इस फॉर्मूले में हम सॉब्सिट्यूट कर देते हैं वापस तो 2000 इस इकवल टो 90 माइनस टी ए डिवाइड़ वाइज 0.02 तो टी एक लिए फिर से हमने शॉल्व किया डाट इस 90 माइनस 2000 इन्टु 0.02 यह जब कैल्कुलेट करेंगे तो बेल्यू देगा मुझे 40 डाट बीज 90 माइनस 40 डाट इस तरह से हम प्राब्लम सॉल्व कर सकते हैं बहुत असानी से जब हम पावर डिसीपेशन की प्राब्लम आती है तो आपको फॉर्मूला याद रखना है कि पी डी इक्वल टू टी जे माइनस टी डिवाइड़ बाए क्यू और क्यू थर्मल लाजिस्टेंस ती जे यहाँ पर जंक्सन ट के लिए हम इस आट कर सकते हैं तो इस प्रॉबलम में हमने क्या देखा कि पहले आपको फॉर्म तो टी जे मैक्सिमम् टी बान था और थार्मल राजिस्टेंस गीवन था पर्टिकुलर ट्रांजिस्टर का सिलिकॉन ट्रांजिस्टर का उसको हमने एम्दीएड टेंपरेचर केल्कुलेट किया similarly जब हमने यह ट्रांजिस्टर चेंज कर दिया तो ट्रांजिस्टर चेंज करने में टीज मैक्समूम चेंज हुआ वहाँ पर जर्मेनियम ट्रांजिस्टर लिया और जर्मेनियम ट्रांजिस्टर के लिए टीज मैक्समूम चेंज हुआ उसके लिए फिर से ह क्योंकि 50 degrees centigrade आया तो इस तरह से हमने problems देखी थैंक यू